Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ सोयाबीन के मोमोज़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और आप इन्हें आसानी से घर में बना सकते हैं, एकदम साफ़ सुथरे तरीके से, हाइजीनिक तरीके से घर में बना के खा सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने देखिए थोड़ा सा अदरक लिया है, बारीक काट लिया है, थोड़ा सा लहसुन लिया है, दो तीन कलियाँ, उनको भी बारीक काट लिया है, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और आधा मैंने लिया है शिमला मिर्च बारीक काट करके। शिमला मिर्च पसंद ना हो तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मैंने सोयाबीन को गर्म पानी में पहले भिगो दिया था पाँच मिनट के लिए और उसके बाद निकाल करके अच्छी तरीके से निचोड़ करके मिक्सी में चला करके इसका दरदरा सा पेस्ट बना लिया है। तो इसी तरीके से पेस्ट बना लेना है। अब इसके लिए डो तैयार करेंगे। तो डो बनाने के लिए मैंने एक कप मैदा लिया है, इसमें मैंने नमक डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक टाइट डो बना लेंगे। जैसा हम पूरी के लिए डो बनाते हैं वैसा डो बनाना है आपको, पतला डो नहीं बनाना है जैसे रोटी के लिए बनाते हैं, नहीं तो ये और ज़्यादा पतला हो जाता है। हल्का सा आपको हार्ड रखना है इसे। तो ये देखिए ये डो हमारा बन चुका है और मैंने इसे हल्का सा टाइट ही रखा है। अब इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ऊपर, आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है। इसको अच्छी तरीके से मसल लेंगे आटे के साथ, तो इस तरीके से मसल के और फिर हम इसको ढक करके छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए और बाद में फिर हम इसको एक बार अच्छी तरीके से रब करेंगे जब हम momos बनाएंगे। ले लिया मैंने एक खाने का चम्मच ऑयल, सरसों का ऑयल है तो अच्छी तरीके से गर्म करके फिर हल्का सा ठंडा कर लिया है। इसके बाद इसमें अदरक लहसुन डाल देंगे बारीक कटा हुआ। हल्का सा इनको पकने देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, ब्राउन नहीं करना। जब ये हल्का सा पक जाएगा तब इसमें प्याज डाल देंगे और शिमला मिर्च डाल देंगे। शिमला मिर्च की जगह पे आप पत्ता गोभी डाल सकते हैं, आप अपनी पसंद की कोई सब्जी डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं कद्दूकस करके। तो बस मेरे पास यही सब्जियां थी तो मैंने यही डाली हैं। और इसके बाद जब ये प्याज और ये शिमला मिर्च थोड़ी सी पक जाएगी तो उसमें ऐड कर देंगे सोयाबीन का जो हमने मिक्सचर तैयार किया था, यानी कि सोयाबीन को पीस करके जो हमने चूरा सा तैयार कर लिया था वो डाल करके इसको अच्छी तरीके से भूनेंगे दो तीन मिनट। इसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच सोया सॉस डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सोया सॉस को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और मैंने बॉईल करते वक्त भी सोयाबीन में थोड़ा सा नमक डाला था तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कम डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। काली मिर्च डालेंगे आधा छोटी चम्मच भर के और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। बाकी और कोई चीज़ इसमें नहीं डालनी है। काली मिर्च थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं अगर आपको हल्का सा ज़्यादा तीखा पसंद है तो। अब इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो जो हमने सोयाबीन इसमें डाली है इसका मॉइस्चर जो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से ड्राई होना चाहिए। उसके बाद हम इसके momos बनाएंगे। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा बन चुका है और अब इसको ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके momos बनाएंगे। और यहाँ पे जो मैंने आटा लगाया था momos के लिए, जो डो बनाया था, इसको थोड़ा सा रब कर लेंगे। देखिए रेस्ट करने के बाद आटा जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखिए एकदम सॉफ्ट हो गया आटा। तो बस आपको पाँच मिनट का इसको रेस्ट ज़रूर देना है, उसके बाद ही इसके momos बनाएं आप, तभी आपके momos अच्छे बनेंगे। इस डो को हम दो हिस्सों में बांट लेंगे और दो बड़ी-बड़ी रोटियां बना करके तैयार करेंगे। तो पहले हम एक डो से एक बड़ी सी रोटी बेल करके तैयार कर लेंगे।
तो इसे बेलने के लिए आप चाहें तो थोड़ा सा सूखा मैदा लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा सूखा मैदा लगा करके इसको बेल रही हूँ। सूखा मैदा लगाने से इसे बेलने में, इसको हैंडल करने में आपको आसानी रहेगी। तो बस इसको बेल लेते हैं। तो पहले आप इसको इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा कर लें, क्योंकि ये मैदा है इसलिए श्रिंक होता है बार बार। अगर उठाकर आप बेलेंगे तो ये श्रिंक होने लगेगा। तो मैं क्या कर रही हूँ कि चकले को घुमा घुमा कर ही मैं इसको बेल रही हूँ, तो ये आसानी से बढ़ जा रहा है। और अब ये रोटी हमारी बड़ी सी तैयार हो गई है, तो इसके हम छोटे छोटे गोले इस तरीके से काट लेंगे। किसी कटोरी या गिलास से काट लें। तो इस तरीके से एक बार में एक बराबर के आपके ये पूरियाँ तैयार हो जाएंगी। और ये जो एक्स्ट्रा डो है इसको निकाल करके रख देंगे। इसके वापस हम बाद में momos बनाएंगे। तो अब ये एक एक पूरियाँ उठा करके हम साइड में रख लेते हैं। देखिए ये हमारी पूरियाँ तैयार हो गई हैं। अब एक एक पूरी लेंगे, थोड़ा सूखा मैदा लगा करके इसको इस तरीके से थोड़ा सा बेल लेंगे। इसको बेलने से ये जो डो है ये थोड़ा सा और पतला हो जाएगा। Momo जो है बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे इस तरीके से। तो इसको पतला कर लेना है, बढ़ा लेना है इसको इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने इसको बढ़ा लिया है। और अब इसका हम एक Momo बनाते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से आपको इसमें स्टफिंग भरनी है। चम्मच की हेल्प से दो चम्मच यहाँ पर मैंने स्टफिंग डाल दी इसके बीचों बीच और इसको थोड़ा सा इस तरीके से इकट्ठा कर दिया है मैंने। और अब इसके कॉर्नर्स को उठा करके इस तरीके से आपको प्लेट्स डालनी है इसमें। जैसे हम प्लेट्स डालते हैं ना, कपड़ा सिलते हैं तो प्लेट्स डालते हैं, वही आपको करना है। दोनों साइड से इस तरीके से आपको प्लेट्स बनानी है। बहुत ही आसानी से ये momos की शेप बन जाती है और बहुत इजी वाली शेप है ये। ये देखिए इस तरीके से। और ये लास्ट में हम इसको इस तरीके से कर देंगे और ऊपर से हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से घुमाते हुए क्लोज कर देंगे। तो ये हमारा एक Momo बन चुका है। और ये जो शेप है ये बहुत ज़्यादा इजी है, कोई भी बना लेता है। तो एक Momo बन के तैयार है। इसी तरीके से बाकी momos बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे momos बना लिए हैं। तो अब इनको स्टीम करेंगे। करने के लिए मैंने एक छलनी ली है ये इस तरह की, पेपर लगा लेंगे या फिर आप चाहें तो कोई पत्ता गोभी का पत्ता आप इसके ऊपर लगा लें, जिससे Momo जो है छलनी के ऊपर चिपकेंगे नहीं, आसानी से निकल जाएंगे। इसलिए मैंने फॉइल पेपर लगाया है। मेरे पास अभी पत्ता गोभी नहीं था तो मैंने यहाँ पे फॉइल पेपर यूज़ किया है। तो दोनों में से कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ये रखेंगे इसके ऊपर। और ये जो छलनी है आसानी से सभी के घरों में मिल जाती है, तो इस वाली छलनी पे आप ये आसानी से momos बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक छलनी में सारे momos सेट कर लिए हैं और ये नाइन momos मैंने इसके अंदर रख दिए हैं। थोड़ा दूरी पे रखें क्योंकि ये momos थोड़े से फूल जाते हैं जब ये स्टीम हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी गर्म करने रखा था और इसमें मैंने एक कटोरी पानी रख दिया है। इस तरीके से कटोरी के ऊपर ये छलनी रखेंगे और ऊपर से हम इसको ढक देंगे।
लिड से कवर कर देंगे और अब इसको हम 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। इसको टोटल मैंने 12 मिनट के लिए स्टीम किया है और मोमोज़ हमारे अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे। बहुत ही एहतियात से, बहुत ही सावधानी से आपको ये निकालने हैं। देखिए मैं स्पून की हेल्प से निकाल रही हूँ, आप चिमटे वगैरह से भी निकाल सकते हैं। तो इसको निकाल करके हम यहाँ पे रख लेंगे। ये देखिए गर्मा गर्म स्ट्रीट स्टाइल सोयाबीन के मोमोज रेडी हैं। आप इसे शेजवान सॉस के साथ टमाटर, लहसुन की चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें।